नमस्कार, वंदे मातरम। मैं बलदेव राजपूत, दुर्ग, छत्तीसगढ़ से। आज हम लोग बात करने वाले हैं कि 10th के बाद हम क्या-क्या कर सकते हैं। इसके अलावा मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा, उसमें मैंने बताया है कि 12th के बाद आप क्या-क्या कर सकते हैं। अलग-अलग ब्रांचेस का मैंने अलग-अलग वीडियो जो है वो बना के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक जो है वो आप लोगों के लिए डाल दिया है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक कि हम 10th के बाद क्या कर सकते हैं। तो 10th के बाद इंटरमीडिएट मतलब 11th आप कर सकते हैं। 11th करने के लिए आपके पास जो ऑप्शंस हैं वो हैं science group, commerce group, arts group. Science group को दो भागों में बांटा गया है, एक होता है नॉन मेडिकल जिसे हम लोग maths ग्रुप बोलते हैं, और एक होता है, अ, मेडिकल ग्रुप जिसे हम लोग पीसीबी या bio ग्रुप बोलते हैं। PCM में हम फिजिक्स, केमिस्ट्री, maths के बारे में पढ़ते हैं और पीसीबी में हम फिजिक्स, केमिस्ट्री और bio के बारे में बात करते हैं। अगर आप bio से 11th या 12th क्लियर करते हैं तो उसके बाद आपके जो ऑप्शंस हैं वो रहते हैं, डॉक्टर्स आप बन सकते हैं, नर्स बन सकते हैं, आप पैरामेडिकल या मेडिकल फील्ड में जा सकते हैं। ऐसे बहुत सारे जो कोर्सेज हैं वो आप आफ्टर 12th मेडिकल फील्ड में कर सकते हैं। अगर मैं maths की बात करूं तो maths से आप इंजीनियर हो गया, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी हो गया, रिसर्च सेक्टर हो गया, इंडियन नेवी, एयरफोर्स इसमें हो गया, एथिकल हैकिंग, इस टाइप के जो टेक्निकल कोर्सेज हैं वो आप कर सकते हैं। तो अगर हम सीधी-सीधी बात करें तो अगर आपको टेक्निकल लाइन पे जाना है तो आप maths प्रीफर कर सकते हैं, और अगर आपको मेडिकल लाइन पे जाना है तो आप bio प्रीफर कर सकते हैं। दूसरा, अगर आपको अकाउंट में इंटरेस्ट है, आपको फाइनेंशियल चीज़ों में इंटरेस्ट है तो आप commerce ले सकते हैं। इससे आप chartered accountant, company secretary, MBA, जो आपका फाइनेंस जो प्रोग्रामर है वो हो गया, जो मैनेजमेंट ग्रुप है वो हो गया, और आपका जो बिजनेस सेक्रेटरी है उसकी पोस्ट हो गई, या इकोनॉमिकल जो बड़ी-बड़ी पोस्ट होती हैं उनके लिए आप commerce के थ्रू जा सकते हैं। मतलब अगर आपको किसी भी फाइनेंशियल चीज़ों पे अगर इंटरेस्ट ज़्यादा है, आपको लगता है कि आप फाइनेंशियल चीज़ों को बहुत अच्छे से समझ पाते हैं, तो आपके लिए commerce है। तीसरा अगर मैं ऑप्शन देखूं तो वो आता है आर्ट्स। अगर आपको जर्नलिस्ट बनना है, आपको ग्राफिक डिजाइनर बनना है, आपको लॉयर बनना है, आपको इवेंट मैनेजर बनना है, आपको टीचर बनना है, तो आप आर्ट्स की तरफ जा सकते हैं। इसके अलावा जो मैंने एक नहीं लिखा है वो होता है आपका agriculture में आप 11th कर सकते हैं। अगर आपकी खेती बाड़ी है या आप बचपन से ग्रामीण इलाकों में रहे हैं और आपको खेती की बहुत अच्छी नॉलेज है तो उस कंडीशन पे आप agriculture में 11th 12th कर सकते हैं। उसके बाद B.Sc agriculture में कर सकते हैं। अगर आप ये दोनों कोर्सेज कर लेते हैं और इन्हें करने के बाद अगर आप गवर्नमेंट की बहुत सारी जो योजनाओं हैं, योजनाएं हैं, अगर आप उन्हें सही तरीके से अगर पढ़ के अगर आप अप्लाई करते हैं तो कृषि क्षेत्र में भी आपके लिए बहुत सारे ऑप्शन अवेलेबल होते हैं।
अब ये हो गया जो मैंने ये जो ऑप्शंस बताए वो इंटरमीडिएट या इलेवेंथ करने के लिए बताए। अगर आप जॉब ओरिएंटेड कोर्सेज की तरफ जाना चाहते हैं तो आप polytechnic कर सकते हैं। polytechnic के लिए आपको पीपीटी मतलब प्री polytechnic टेस्ट देना होता है। उसमें फिर आपके 10th के परसेंटेज और इसकी रैंक के आधार पर आपको polytechnic में एडमिशन मिलता है। polytechnic बिल्कुल समझ जाइए कि आपका जो बड़े कोर्सेज हैं, जैसे जो बीटेक करते हैं उसका छोटा भाई ही है, वो है आपका polytechnic. जितने सब्जेक्ट्स में आपका बी होता है या बीटेक होता है, लगभग लगभग उतने ही सब्जेक्ट्स में आपका polytechnic होता है। फॉर एग्जांपल आप सिविल इंजीनियरिंग कर सकते हैं, मैकेनिकल इंजीनियरिंग कर सकते हैं, कंप्यूटर इंजीनियरिंग कर सकते हैं, केमिकल में इंजीनियरिंग कर सकते हैं, आपका इलेक्ट्रिकल हो गया, ऑटोमोबाइल हो गया, बायोटेक हो गया, बहुत सारे सब्जेक्ट, मतलब जो टेक्निकल सब्जेक्ट्स आप बी या बी टेक में करते हैं उन्हीं सब्जेक्ट्स को आप polytechnic में पढ़ते हैं। ये एक डिप्लोमा कोर्स होता है और इस डिप्लोमा कोर्सेज से आप, ये तीन वर्षीय आपका कोर्स रहेगा और ये तीन वर्षीय कोर्स में आप इन सब्जेक्ट्स के बारे में पढ़ते हैं। अगर आप polytechnic करने के बाद बीटेक करेंगे तो आपको लेटरल एंट्री मिलती है। लेटरल एंट्री का मतलब होता है आप डायरेक्ट थर्ड या फोर्थ सेम पे आपका एडमिशन हो जाता है। तो ये होता है polytechnic. इसके बाद जो अगला आते हैं वो होता है ITI. ITI समझ जाइए polytechnic से भी एक कदम और नीचे अगर अपन चले जाएं, जो ग्राउंड लेवल पे जो बच्चे बंदे जो काम करते हैं, जो स्टूडेंट या फिर जो काम करते हैं, वो ITI से ही लिए जाते हैं। अगर आपको इंडस्ट्रियल एरिया में जाना है, आपको पंप बनाना सीखना है, आपको प्लम्बर का काम सीखना है, आपको फिटर का काम सीखना है, आपको टूल डाई और मेकर का काम सीखना है, आपको मैन्युफैक्चरिंग काम सीखना है, आपको रेफ्रिजरेशन सीखना है, आपको फ्रूट वेजिटेबल मेंटेनेंस या उनके प्रोग्राम के बारे में सीखना है, आपको इलेक्ट्रिकल जो इक्विपमेंट्स हैं उनको असेंबल करना सीखना है, तो आप ITI में जा सकते हैं। मतलब अगर आपका इंटरेस्ट इंडस्ट्रियल एरिया पे है तो आप ITI कर सकते हैं। ITI के बाद चाहें तो आप polytechnic कर सकते हैं। तो इन दोनों में से जो भी आपका बजट हो उसके हिसाब से कर सकते हैं। मैं आपको स्क्रीन पे कुछ जो ITI के कोर्सेज हैं वो आपको डिस्प्ले कर दूंगा। इसके बाद देखते हैं पैरामेडिकल, मतलब आप मेडिकल सेक्टर पे मेडिकल स्टोर वगैरह अगर आप खोलना चाहते हैं तो दो टाइप के कोर्स होते हैं। एक होता है सर्टिफिकेट कोर्स और एक होता है डिप्लोमा कोर्स। हम सर्टिफिकेट कोर्स उसको बोलते हैं जो 6 से 12 महीने के आसपास रहता है और डिप्लोमा कोर्स 1 से 2 साल का होता है। तो यहाँ पर मैं आपको स्क्रीन पे दिखा दूंगा कि कौन-कौन से कोर्सेज जो हैं वो आप पैरामेडिकल या मेडिकल फील्ड पे आप कर सकते हैं एक मेडिकल स्टोर ओपन करने के लिए। उसके बाद शॉर्ट टाइम कोर्स की बात करूं तो पोल्ट्री हो गया या फिश फार्मिंग हो गया, ग्राफिक डिजाइनिंग हो गया, इवेंट मैनेजर हो गया, डिजिटल मार्केटिंग हो गया, एमएस ऑफिस का काम हो गया, इस टाइप के जो छोटे-छोटे जो कोर्सेज हैं वो भी आप कर सकते हैं। ये 6 महीने से लेके साल 2 साल तक के कोर्स होते हैं और इन शॉर्ट टाइम कोर्सेज का यूज़ आप अपने बिजनेस को इम्प्रूव करने के लिए आप कर सकते हैं।
अगर आप 10th के बाद job करना चाहते हैं तो आर्मी में job निकलती है, नेवी में निकलती है, एयरफोर्स में निकलती है 10th के परसेंटेज के बेस पर। तो आप चाहें तो इन तीनों में भर सकते हैं। अभी अग्निवीर के तहत बहुत सारी पोस्ट जो है वो आर्मी, नेवी और एयरफोर्स जो है वो निकाल रहा है। इसके बाद BSF, border security force, Indian railway और पोस्ट ऑफिस भी बहुत सारे पोस्ट निकालते हैं। अगर इंडियन रेलवे की बात करूं तो ग्रुप डी की जो वैकेंसी है वो भी 10th बेसिस पे होती है और जो टिकट कलेक्टर की भी जो वैकेंसी है वो भी 10th बेस पे होती है। पोस्ट ऑफिस में जो आप जो लेटर्स वगैरह जो बांटते हैं या जो छोटी पोस्ट रहती है वो 10th बेसिस पे रहती हैं। तो ये जो मैंने आपको पूरा बताया वो 10th के बाद आप क्या-क्या कर सकते हैं या क्या-क्या संभावनाएं हैं उसके ऊपर मैंने ये वीडियो बनाया है। अगर आपको ऐसा लगता है कि मैंने कोई पॉइंट मिस किया है तो आप उसे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, ताकि आगे आने वाले समय में जब मैं वीडियो बनाऊं तो मैं उस चीज़ को कवर कर पाऊं। मैंने 12th के बाद कौन-कौन से सब्जेक्ट्स में आप क्या-क्या कर सकते हैं उन उस पूरे का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। अगर आप चाहें तो उसे जाके एक बार देख सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आज का यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।